कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिन पे भी कंस्ट्रक्शन शुरू ही नहीं हुई, लेकिन वो अभी से रेंटल ऑफर कर रहे हैं। क्या ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना बेहतर होगा?
वो रेंट निकाल के आपको तो लॉस हो गया, नुकसान में चले गए।
नुकसान में चलेगी प्रोडक्ट।
तो ये बेहतर ये है कि ये ऐसे ऑप्शन में जाएं जो कि तैयार हो।
How to avoid top from dealer.
वो ये समझेगा कि ये टॉप लगा है, हालांकि ये टॉप नहीं है।
कि मैंने यहाँ पे गिफ्टेड फाइल ख़रीदी है, तो क्या मुझे इसके ऊपर भी कोई पोजेशन और डेवलपमेंट के चार्जेस अदा करना होंगे?
कोई भी जो अखराजात आ रहे हैं वो उनको देने पड़ेंगे। उसकी रीज़न जो है
मुझे पैसों की ज़रूरत थी तो इसी डीलर को मैंने वापस दे दी डेढ़ साल बाद। अब इसने आधी रकम अदा कर दी है और बकिया रकम अदा नहीं कर रहा, जबकि फ़ाइल भी उसी डीलर के पास पड़ी है।
अब पछतावे क्या होवत जब चिड़िया चुग गई खेत।
मज़ीद मालूमात के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि मालूमात का ये सिलसिला चलता रहे।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Advice Associates का YouTube चैनल और मैं हूं आपकी मेज़बान Asma Riaz. प्रोग्राम फीडबैक में खुश आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं फाउंडर Advice Associate हबीब इलाही साहब, जिनसे हम जानेंगे वो तमाम सवालात जो आपके फीडबैक की सूरत में हमें मौसूल हुए हैं हमारे YouTube चैनल में कमेंट सेक्शन के ज़रिए। सबसे पहला सवाल है जो मैं पूछना चाहूँगी हबीब इलाही साहब से। आ, सवाल की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपको वाज़ेह कर दूँ कि ये सवाल जो है इनको किसी हद तक हम ट्रांसलेट भी कर देते हैं, लेकिन इनकी ओरिजिनल जो स्क्रीनशॉट हैं वो आप हमारी स्क्रीन पे साथ साथ देख सकते हैं। तो पहला सवाल है, फ़ेरोज़ ख़ान हैं ये हमारे फॉलोअर, जो ये पूछ रहे हैं कि Bahria Town में इन्वेस्टमेंट के लिए अपार्टमेंट लेना चाहता हूँ। इसमें मैंने बहुत से प्रोजेक्ट पे सर्च किया, कुछ प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिन पे भी कंस्ट्रक्शन शुरू ही नहीं हुई, लेकिन वो अभी से रेंटल ऑफ़र कर रहे हैं, कुछ रेंट वैल्यू ऑफ़र कर रहे हैं। तो क्या ऐसे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना बेहतर होगा?
अभी बिल्कुल इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह Bahria Town में जो प्रोजेक्ट है काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर कंस्ट्रक्शन चल रही है। बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में चल जाएं आप, उसके अलावा भी काफ़ी ऐसी लोकेशंस हैं जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट हैं। बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में तो हाई राइज बिल्डिंग है, मॉल हैं, तो उसमें अपार्टमेंट भी ऑफ़र किए जाते हैं, शॉप भी हैं, मुख्तलिफ फूड कोर्ट्स के ऊपर मुख्तलिफ वैरायटी है जो कि आपको ऑफ़र की जाती है। अब ये बात कर रहे हैं, फ़िरोज़ खान साहब बात कर रहे हैं कि ये अपार्टमेंट लेना चाह रहे हैं। बिल्कुल उनकी बात सही है। कुछ प्रोजेक्ट ऐसे भी हैं जो अभी मौका पे काम शुरू नहीं हुआ, बंदे ने प्लॉट ख़रीदा किसी कंपनी ने और वहाँ पे अपना होर्डिंग लगा दिया, मतलब पब्लिसिटी नेट के ज़रिए करना शुरू कर दी, मौके के ऊपर उन्होंने होर्डिंग लगाया और अपनी मार्केटिंग शुरू कर दी, जबकि अभी मौका पे काम नहीं है। और इसके ऊपर वो रेंट भी ऑफ़र करती हैं। रेंट शुरू में आठ परसेंट सालाना था, जो कि इस वक्त बाज़ कंपनी चौदह परसेंट तक सालाना ऑफ़र कर रही हैं। और वो उनका दावा है कि जब तक ये पोजेशन नहीं मिल जाता उस वक्त तक हम आपको रेंट देते रहेंगे।
और उसके लिए आपको फुल पेमेंट करनी पड़ती है। आप कोई भी यूनिट लेते हैं, आपने अपार्टमेंट लिया फ़र्ज़ करें पचास लाख का, तो आप पचास लाख रुपया टोटल दे देते हैं और उसके ऊपर फिर हर मंथ आपको वो आपका बैंक अकाउंट ले लेते हैं, आपको वो रेंट भिजवाते रहते हैं। उसमें तीन साल का कुछ कंपनीज एग्रीमेंट करती है, कुछ कहते हैं दो साल में आपको पोजेशन देंगे तो उस वक्त तक रेंट है। तो इसमें जो आ, सबसे अच्छा ऑप्शन है अगर वो इस पर वो जाना चाहते हैं तो दो चीज़ें हैं। एक तो यह है कि फ़िज़िकली भी वो ऐसी चीज़ें ऑप्शन मिल जाते हैं जो कि वो रेंट आउट हुई होती हैं, वो लेके भी वो उस पर जा सकते हैं। लेकिन अगर वो नए प्रोजेक्ट में नई लोकेशन पे जाना चाहते हैं तो उसमें बेहतर ये है कि वो ऐसे प्रोजेक्ट पे जाएं जिसमें कुछ ना कुछ काम हो, मौके पे कुछ काम हो रहा हो, कुछ काम हो चुका हो, स्ट्रक्चर बन चुका हो, या कम अज़ कम इतना ही काम तो इसके ऊपर हो चुका हो, तो उसके ऊपर जाके वो इस पे जा सकते हैं वो। लेकिन उसके साथ ये भी देखना पड़ेगा कि लोकेशन कैसी है प्रोजेक्ट की, और दूसरा ये देखें जो इसको बिल्डर बना रहा है उसकी रेपुटेशन कैसी है मार्केट में, इससे पहले उसने क्या डिलीवर किया है, कुछ डिलीवर कर भी चुका है या नहीं। इससे बहुत ज़्यादा उसकी इन्वेस्टमेंट अगर वो इस चीज़ को सर्च कर लेता है तो उसकी इन्वेस्टमेंट महफूज हो जाएगी। और अगर वो चाहता है कि जी नहीं, मतलब मैंने सिर्फ वो सिर्फ रेंट को देखेगा, तो उसमें दो तीन चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जिससे उसको नुकसान हो सकता है। नंबर एक ये चीज़ है कि उसने पचास लाख रुपए का एक अपार्टमेंट ख़रीद लिया, अब दो साल के बाद तीन साल का एग्रीमेंट है, फ़र्ज़ करिए एक साल के बाद उसको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, कंपनी के साथ उसका एग्रीमेंट है कि तीन साल के बाद हम पोजेशन देंगे और तीन साल से पहले आप ये प्रोडक्ट जो है हम वापस नहीं लेंगे आपसे, बाई बैक नहीं कर सकता वो कंपनी, बाई बैक नहीं करती।
बाय बैक नहीं करेंगे।
अब उसने पचास लाख दिया है, तीन साल तक उसको ताकि मैं तीन साल बाद पैसे, मुझे रेंट आ रहा है, खैर है, अर्जेंट उसको कोई ज़रूरत ऐसी पड़ गई कि वो पैसे वापस लेना चाहता है, तो कंपनी तो वापस नहीं लेगी। कंपनी ने उसके साथ कोई ऐसा मुआहदा नहीं किया बाय बैक है कि हम अगर आप जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो हम आपको, बल्कि कंपनी ने मुआहदा किया कि तीन साल तक आप ये पैसे वापस नहीं ले सकते। तो आप इस इसका मतलब कि आपने फिक्स करवा दिए हुए हैं पैसे। तो अगर आप मार्केट में बेचने जाते हैं चीज़, तो बहुत से प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो फिर मार्केट में नहीं बिकते। आपकी जो आपने पचास लाख दिया, आप मार्केट में बेचने जाएंगे तो हो सकता है आपको पैंतीस लाख रुपया मिले।
अच्छा, यहाँ हबीब साहब एक चीज़ मेरे जहन में जो आई है वो ये भी कि जब आप वो प्रोडक्ट ले रहे हैं, आपने फुल पेमेंट दे दी और रेंटल वैल्यू लेनी स्टार्ट कर दी, तो क्या ये इस तरह ही इसको कह सकते हैं कि आप टोटल डिस्काउंट ले लें या उसी अमाउंट को रेंटल की सूरत में ले लें?
जी। नहीं, इसमें दोनों चीज़ें कुछ कंपनीज ऑफर कर, कुछ ही होता है कि पर मंथ आपको रेंट भेजते हैं, कुछ ही होता है कि उसी वक्त भी आपको टोटल जो डिस्काउंट होता है वो काट के आपको दे देते हैं।
हम्म।
ये ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होता है कि अगर आप टोटल डिस्काउंट उसी वक्त काट के बाकी पैसे दे दें तो आपके लिए ये ज़्यादा महफूज होता है। उसमें आपको, क्योंकि अगर जब आप सेल पे जाएंगे तो ऑलरेडी आप टोटल डिस्काउंट ले चुके हैं, तो सेल पे जाएंगे तो उसमें उतना ज़्यादा कंपनी नहीं भी बाय बैक करती, आप मार्केट में बेचने जाते हैं तो उसमें आप एक महफूज तरीके से अपनी रकम को वापस ला सकते हैं। लेकिन अगर आप इन्वेस्टमेंट पे आपके आप वापस नहीं ले सकते कंपनी से पैसे, तीन साल का एग्रीमेंट है, तो फिर जब आप अपनी रकम निकालना चाहते हैं तीन साल से पहले तो उसमें आपको परेशानी होती है, मुश्किल होती है।
तो बेहतर है, सबसे जो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है वो बिल्कुल यही है कि आप उस प्रोजेक्ट में जाएं जिसकी आप समझें कि इसकी रीसेल हो सकती है और उसके बाद कंपनी जो है उसकी एप्रिसिएशन की गारंटी कर रही है। आपने एक चीज़ पचास लाख की ली है, आप तीन साल के बाद जब आप वो चीज़ कंपनी ही आपसे बाय बैक करती है या आप बेचने जाते हैं तो वो उसको आ, उसकी आपको पचास लाख रुपए मिल रहे हैं या समझ लें कि आपको चालीस लाख रुपए मिल रहे हैं। अगर तो पचास लाख मिल रहे हैं फिर तो ठीक है, फिर क्या कि आपको रेंट तो आपने तकरीबन तीन साल आपने लिया ना, लेकिन अगर ऐसा हो कि आप बेचने जाएं तो चीज़ के पैसे ही चालीस लाख मिले, तो इसका मतलब है जो रेंट आपने लिया था वो रेंट निकाल के आपको तो लॉस हो गया, नुकसान में चले गए।
नुकसान में चलेगी प्रोडक्ट।
तो ये बेहतर ये है कि ये ऐसे ऑप्शन में जाएं जो कि तैयार हो, आ, कम उसकी वैल्यू अच्छी हो, लोकेशन अच्छी हो और उसमें प्राइस अप्रिसिएशन की ज़्यादा चांसेस हों और रीसेल वैल्यू हो उसकी।
ऑब्वियसली रीसेल वैल्यू तभी होगी जब उसकी लोकेशन भी अच्छी होगी।
हाँ जी।
आ, अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। ये सवाल ज़रा क्रिटिकल सा सवाल है, इस पे वैसे डिटेल में गुफ्तगू हो सकती है, लेकिन मैं चाहूँगी मुख्तसर इसका भी एक आंसर दीजिए कि मोहम्मद है हमारे एक फॉलोअर जो पूछते हैं how to avoid top from dealer. Dealer जो अपना एक टॉप रखते हैं, हमेशा से मार्जिन रखते हैं कोई भी चीज़ सेल करने में, उसे अवॉइड कैसे किया जा सकता है या उसे बचा कैसे जा सकता है?
अच्छा जी, एक टॉप की तारीफ़ मुख्तलिफ है, हर बंदा टॉप की मुख्तलिफ तारीफ़ करता है। असल में होता क्या है कि मैं बहरिया की बात कर रहा हूँ, हर जगह पे डिफरेंट होगा। जो बहरिया की प्रैक्टिस है मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे मोस्टली जो डीलर हैं वो अगर कोई भी चीज़ मार्केट में कोई प्लॉट कोई चीज़ बिकने के लिए आती है तो वो अपना बयाना कर देते हैं। बहुत ज़्यादा चीज़ों में आ, कहते हैं कि डीलर अपना बयाना, कोई चीज़ आई बिकने के लिए फ़र्ज़ कर अस्सी लाख की है, अब डीलर ने उसमें दो चार पाँच दस लाख रुपया बयाना किया और चीज़ बाय कर ली, एग्रीमेंट साइन कर लिया। अब उसको अस्सी लाख की चीज़ मिली है, उसने पाँच लाख दस लाख बयाना दिया हुआ है। अब उसके बाद वो चीज़ मार्केट में फ्लोट कर देता है बेचने के लिए। अब वो बयासी की बिक जाए, पचासी की बिक जाए, नब्बे की बिक जाए तो वो बेच देता है।
वो किस्मत है उसकी।
अच्छा, जब वो बंदा जिसने ख़रीदा है वो ट्रांसफ़र के लिए आएगा तो वो वहाँ पे उसको पता चलेगा ये तो पचासी लाख रुपए या नब्बे लाख की चीज़ बिकी है, तो वो ये समझेगा कि ये टॉप लगा है। हालांकि ये टॉप नहीं है। उसकी दो रीज़न है, उस बंदे डीलर ने बयाना किया था अपना और वो प्रॉफिट कमा रहा है। बाज़ सीन में ऐसा भी हो जाता है कि अस्सी वाली चीज़ पचहत्तर में भी बेचनी पड़ जाती है या अस्सी नुकसान हो जाता है डीलर में, उसने गलत असेसमेंट लगाई, उसने गलत अंदाजे से प्लॉट को परचेज कर लिया या किसी वजह से मार्केट प्राइस खिसक गई, मार्केट नीचे चले गई, तो क्या होगा, नुकसान हो जाएगा।
डीलर को भी नुकसान होता है, यानी हम्म
तो उस वक्त तो वो जो नुकसान वाला टॉप है वो तो नहीं लोग देखते कि ये पैसे क्यों हो रहे हैं, लेकिन जब बड़ी होती है प्राइस तो वो लोग समझते हैं कि ये टॉप लगा है। हालांकि ये टॉप नहीं है, ये उसने अपना बयाना डाला था, उसने यानी कि उसकी अपनी इन्वेस्टमेंट है, बेशक उसने कम इन्वेस्टमेंट की है, उस इन्वेस्टमेंट के अगेंस्ट उसने अपने पैसे कमाए हैं।
और जो लेने वाला होता है उसको ये चाहिए कि वो अगर कोई भी चीज़ लेना चाह रहा है, अब सवाल है कि टॉप से कैसे बचा जाए, असल में सवाल ये नहीं बनता, सवाल ये बनता है कि रीजनेबल प्राइस पे चीज़ को परचेज कैसे किया जाए, ठीक है ना।
हम्म। बिल्कुल।
अब इन्होंने कोई भी चीज़ परचेज करनी है तो दो तीन बंदों से पूछें पहले, सिर्फ एक बंदे को जाकर सीधा बयाना ना पकड़ा दें, चीज़ ना परचेज करें। कोई भी चीज़ लेने जा रहे हैं कम से कम तीन बंदों से पूछें कि ये स्ट्रीट में, इस जगह पे, इस फेज़ में प्लॉट कितने का है, घर कितने का है। जब तीन लोगों से ये असेसमेंट लेंगे तो इनको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस जगह की वैल्यू क्या है और मुझे क्या ऑफ़र करनी चाहिए, प्लॉट कितने का बाय करना चाहिए। तो ये फिर मार्केट प्राइस के मुताबिक चीज़ को बाय कर सकते हैं। तो असल में है कि वो फ़ायदा फिर होगा कि अगर आप मार्केट प्राइस पे चीज़ ले रहे हैं, अगर आपने मार्केट प्राइस से ज़्यादा चीज़ ले ली तो आपको नुकसान है। तो ये टॉप का तो मैंने जैसे बता दी।
अच्छा, बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ही, जैसे आपका कोई प्लॉट हो, मैं अगर सेल करना चाहूँ, आप मुझे कह दें कि आप इसमें अपनी भी रकम आप कमाएं, अपना भी प्रॉफिट आप लें।
जी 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 बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। इस तरह के बाद क्लाइंट कस्टमर आ जाते हैं, जाते हैं हमारे ओवरसीज़ कस्टमर है, वो मुझे कह देते हैं कि आपको कहते हैं कि जी ये हमारी चीज़ है जी, आप दो करोड़ में बेच दें। तो आप कहते हैं जी नहीं तो इसमें तो इस वक्त मार्केट में नहीं निकल रहा। वो कहते हैं जी आप लिख लें, कोशिश कर लें, अगर आप दो करोड़ में बेच देते हैं मुझे दो करोड़ दे दें, ऊपर जितने आप बेच लेंगे वो आपके, मैं आपको कमीशन नहीं दूंगा। मुझे दो करोड़ रुपये चाहिए, ऊपर जितने का बेच लें वो आपके पैसे हैं और कमीशन मैं नहीं दूंगा। उसमें ये होता है कि बाज़ दफ़ा अच्छी ऑफ़र मिल जाती है डीलर्स को, किसी वहाँ पे वो ऐसा बंदा सर्च कर लेते हैं जो कि उसी जगह पे चीज़ ढूंढ रहा होता है, तो उसको वो चीज़ दे देते हैं। उसमें डीलर को बाज़ अच्छे पैसे भी मिल जाते हैं, दस लाख बीस लाख भी मिल जाते हैं। तो लेकिन इसको भी हम टॉप भी कह सकते हैं और टॉप नहीं भी है। टॉप इस हाँ टॉप इस मीनिंग में है कि उससे ज़्यादा पैसे लिए गए हैं, उससे उसको कम पैसे दिए गए हैं।
बिल्कुल, इसको प्रॉफिट भी कहा जा सकता है। हम्म।
लेकिन क्योंकि जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है, वो बंदा कह रहा है जी बेच ले, मुझे इतने दे दें, आपकी मर्जी है जो मर्जी करें, तो वो जो पैसे आगे से ले रहा है वो इसको टॉप कर ले या प्रॉफिट।
बेसिकली यहाँ पे आपके कहना मतलब ये है कि आप मार्केट वैल्यू को देखें, अगर चीज़ आपको ठीक प्राइस पे मिल रही है तो आप टॉप की परवाह ना करें, आप ये ना देखें कि आपको किसी ने जो है वो लूट लिया है।
जी बिल्कुल, हाँ जी, हाँ हाँ, आप बिल्कुल आप प्राइस को देख के चीज़ को लें, टॉप के चक्करों में ना पड़े।
प्राइस ठीक है। आ, सर अगला सवाल है फ़ेज़ एट एक्सटेंशन के कुछ सवाल हैं। ये अदन एंड सुल्तान हमारे फॉलोअर्स हैं, यूट्यूब पे सब्सक्राइबर हैं, जिनका सवाल है कि which precinct is best.
जी
Phase eight extension में आपको पता है काफ़ी प्रीसेंट हैं, विच प्रीसेंट इज़ बेस्ट, किस प्रीसेंट में इन्वेस्ट करना चाहिए?
ji
वन टू थ्री।
देखें जी, इस वक्त जो लोग ज़्यादा तरजीह दे रहे हैं वो तो वन और सिक्स को देते हैं। उसकी वजह ये है कि जब हम फ़ेज़ एट से दाखिल होते हैं तो वन एक साइड पे आ जाता है, एक साइड पे सिक्स आता है, सेंटर में वो बड़ा रोड है, बुलेवार्ड है, जिसके ज़रिए हम एंटर होते हैं। लेकिन बहुत से जो लोग हैं वो थ्री और फोर को तरजीह देते हैं। उसकी बुनियादी वजह ये है, एक तो वहाँ पे प्राइस आपको इस वक्त कम मिलती है, वन और सिक्स में प्राइस ज़्यादा देनी पड़ेगी।
और थ्री और फोर का इस वक्त ये फ़ायदा होगा लेने का, एक तो प्राइस कम दी, दूसरा रिंग रोड की तरफ से एक्सेस उधर से आपको मिलेगी कि फ्यूचर में जो मेन वहाँ से एंट्रेंस बन, बनेगी तमाम फेज़ एट के लिए भी, फेज़ एट एक्सटेंशन में जब आप एंटर होंगे तो थ्री और फोर के पास से एंटर होंगे। तो इसलिए मेरे ख्याल में जो ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है, अगर ये फेज़ एट एक्सटेंशन में लेना चाहते हैं तो उनको थ्री या फोर में लेना चाहिए और कम पैसे देंगे और फ्यूचर में जब रिंग रोड वहाँ पे आ जाएगा तो जब भी आए तो उसका इनको फ़ायदा होगा।
हाँ जी, रिंग रोड पे भी एक बड़ी डिबेट होने वाली है, चलते रहते हैं इसके भी।
जी जी जी
अभी पिछले दिनों काफ़ी सेल परचेज हुई है फेज़ एट एक्सटेंशन में, लेकिन अभी प्राइस जो है वो ज़रा रुक सी गई है।
जी। आज जैसे हमारे पिछली वीडियो में एक कस्टमर ने कहा था ये चूरन बेचना कब बंद करेंगे, तो मैंने कहा था ये तो चूरन जब तक बन नहीं जाता रिंग रोड ये तो बिक, बिकता रहेगा, और कभी कम बिकता है कभी ज़्यादा बिकता है, लेकिन बिकता है ये जी।
बिकता रहेगा, बिकता रहेगा। ठीक है। फेज़ एट एक्सटेंशन के एक और हमारे फॉलोअर का सवाल है, रोज़ी फर्नांडिस, ये पूछे हैं कि मैंने यहाँ पे गिफ्टेड फाइल ख़रीदी है, तो क्या मुझे इसके ऊपर भी कोई पोजेशन और डेवलपमेंट के चार्जेस अदा करना होंगे या वो भी गिफ्टेड होंगे?
हम्म। जी बिल्कुल। नहीं नहीं नहीं, असल में ये गिफ्टेड फाइल क्या होती है, ये जो बहरिया के एम्प्लॉय होते हैं, बहरिया उनके सर्विसेज के अगेंस्ट उनको ये फाइल देता है जो कि फ्री होती है, इनके कोई बहरिया ने पैसे नहीं चार्ज किए होते। अच्छा, उसमें जो डेवलपमेंट चार्जेस आने हैं या उसके ऊपर कोई भी जो अखराजात आने हैं वो उनको देने पड़ेंगे। उसकी रीज़न दो है, एक तो ये है कि अब ये जिस नाम पे फाइल इशू हुई थी उस नाम पे नहीं रही, जिस एम्प्लॉय को मिली थी उसकी फाइल अब नहीं है, अब अगले बंदे ने किसी ने परचेज कर लिया, नाम जो है उसका ट्रांसफ़र हो गया, बंदा बदल गया है, तो अब तमाम बाईलाज जो आम लोगों को वहाँ पे बाईलाज जो उनके ऊपर अप्लाई होंगे वो इनके ऊपर भी अप्लाई होंगे, तो इनको तमाम वो अखराजात देने होंगे जो बाकी लोगों को आईडीएन वालों को या आईईटी वालों को देने हैं, इनको भी वो तमाम अखराजात देने पड़ेंगे।
ठीक है। एक और हमारे फॉलोअर हैं उमर फरानी साहब, ये हमारे कस्टमर हैं, इन्होंने फेज़ एट एक्सटेंशन में फ़ाइल ख़रीदी है और अपना अलॉटमेंट लेटर ये वसूल कर चुके हैं।
जी। अच्छा।
इनके अलॉटमेंट लेटर के ऊपर एक लफ्ज़ प्रोविजनल लिखा हुआ है कि अभी इनका यही सवाल है, इनका कंसर्न है कि प्रोविजनल क्यों लिखा हुआ है, इसकी क्या रीज़न है?
हम्म। अच्छा, देखिए फेज़ एट एक्सटेंशन जो है ये अभी पोजेशन एरिया नहीं है, ये नॉन डेवलप एरिया है। जब मुख्तलिफ जगह पर टैक्सेस का मामला आता है, वैल्यू का मामला आता है, जब आ, हम कोई भी चीज़ परचेज़ करते हैं बहरिया से या कोई प्रॉपर्टी, तो उसके ऊपर एक टैक्सेस का शेड्यूल होता है कि आपने टैक्सेस देना है। जो लैंड पोजेशन वाली होती है उसके टैक्सेस ज़्यादा होते हैं और वो कंप्लीट जो उसका है अलॉटमेंट लेटर इशू होता है। ये चूँकि फेज़ एट एक्सटेंशन अभी नॉन डेवलप है, इसमें प्लॉट नंबर भी तब्दील हो सकता है, स्ट्रीट तब्दील हो सकती है, सेक्टर तब्दील हो सकता है, तो इसका मतलब है कि ये आर्जी है।
प्लॉट तो आपका मुस्तकिल है, लेकिन
अभी डेवलपमेंट के अखराजात भी तक नहीं है, वो भी चार्जेस।
वो भी नहीं पेड हुए, वो अभी भी लगाई नहीं बहरिया ने। तो जब इसको कंफर्म कर दे, इसका मैप जो है फाइनल आ जाएगा, इसका प्लॉट नंबर, स्ट्रीट नंबर, हर चीज़ को कंफर्म कर दिया जाएगा लैंड के मुताबिक, तो उसके बाद फिर जो है वो दूसरा लेटर इशू किया जाता है। तो इसका मतलब है कि अभी मालिक तो आप ही हैं, लेकिन इसमें प्लॉट नंबर में, स्ट्रीट नंबर में, सेक्टर में किसी में भी तब्दीली आ जाएगी और ये उस वक्त तक है जब तक आपको इसका पोजेशन नहीं मिल जाता।
ठीक है, एक सवाल है हमारे पास गुलबर्ग से मुतालिक। गुलबर्ग का सवाल है तो मैं चाहूँगी कि गुलबर्ग एडवाइस ऑफिस के जो हमारे चीफ कोऑपरेटिव ऑफिसर हैं मियाँ मोहम्मद शहजाद साहब, उन्हीं से ये सवाल पूछा जाए। अमान आलम साहब हैं जो ये सवाल कर रहे हैं कि मैंने गुलबर्ग में दो साल पहले फोर्थ फाइल ख़रीदी चार लाख रुपए में, मुझे पैसों की ज़रूरत थी तो इसी डीलर को मैंने वापस दे दी डेढ़ साल बाद। अब इसने आधी रकम अदा कर दी है और बकिया रकम अदा नहीं कर रहा, जबकि फ़ाइल भी उसी डीलर के पास पड़ी है। तो इसमें मुझे बताइए कि क्या मशवरा देते हैं शहजाद साहब, आप रहनुमाई कीजिए इसमें कि ऐसे में इन साहब को क्या करना चाहिए।
शुक्रिया आसमा। अब पछतावे क्या होवत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। तो इसमें जो है इनको ये तो पहले देखने वाली बातें होती हैं सारी। इसमें ये था कि दो चीज़ें आ जाती हैं, क्या ये ख़ुद अलाटी हैं, उन्होंने किसी से या किसी अलाटी की आगे फ़ाइल उन्होंने किसी डीलर से ली है। अगर तो ये खुद अलाटी है फिर तो इशू नहीं है, ये तो सोसाइटी में जाके अपनी फ़ाइल को ब्लॉक करवा सकते हैं, इशू नहीं है। और अगर ये इन्होंने किसी डीलर से ली है तो अब उसमें भी देखने वाली ये दो चीज़ें हैं कि क्या डीलर ने इनको कोई इनवाइस दी थी या कि इनका डायरेक्ट जो अलाटी था उसके साथ एग्रीमेंट करवाया गया था। तो जो भी इनके पास डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट पर डिपेंड है कि ये क्या कार्रवाई उस डॉक्यूमेंट के अगेंस्ट जो है वो कर सकते हैं उस डीलर के ख़िलाफ़ या उस अलाटी के ख़िलाफ़। तो सब अगर तो इनके पास कोई डॉक्यूमेंट है तो ये सोसाइटी के साथ राब्ता करें और उस फाइल को ये ब्लॉक भी करवा सकते हैं। और अगर इनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है तो फिर तो मैं यही कह सकता हूँ कि इनके साथ स्कैम हो गया है, तो फिर जो भी उसकी का, कानूनी बनती है वो तो किसी भी लॉयर से ये मशवरा करेंगे तो वो उसको बेहतर जो है वो गाइड कर सकता है।
बहुत शुक्रिया शहजाद साहब। वापस बढ़ते हैं हबीब इलाही साहब की जानिब। Bahria Town Phase 8 से मुतालिक सवाल है इनका। हमारे फॉलोअर हैं चौधरी फैज़ साहब, ये जानना चाहते हैं कि कंस्ट्रक्शन जब करवाते हैं किसी भी प्लॉट के ऊपर घर वगैरह बनवाते हैं तो क्या इसमें इंस्टॉलमेंट में इसकी रकम अदा की जा सकती है?
जी जी बिल्कुल, इसमें डिफरेंट जो कंपनीज कंस्ट्रक्शन करती हैं वो ऐसा ऑफ़र करती हैं, हम लोग भी ऐसा ऑफ़र करते हैं। उसमें आम तौर पे ये होता है कि डेढ़ साल का मैक्सिमम प्लान ऑफ़र किया जाता है, आ, कुछ लोग साल का करते हैं। तो उसमें इसको ब्रेक कर दिया, टोटल अमाउंट को ब्रेक किया जाता है चार हिस्सों में। जैसे फ़र्ज़ करते हैं कि अगर कोई घर है उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कॉस्ट एक करोड़ रुपये आ रही है, तो पच्चीस लाख रुपये आप वो बंदा पहले देगा। उसको बताया जाएगा कि 25 लाख के अंदर हम क्या काम करेंगे। हम फ़र्ज़ कहते हैं कि जो हम जो उसकी बेसमेंट नीचे का जो ज़मीन का काम है उसको इस लेवल पे लेके आएंगे तो 25 लाख आपका हो जाएगा। उसके बाद फिर पच्चीस हज़ार रुपये आप देंगे तो आपका स्ट्रक्चर फर्स्ट फ्लोर पर जाएगा या सेकंड पर जाएगा। यानी कि टोटल जो काम होता है उसको डिवाइड चार हिस्सों में कर देते हैं और इंस्टॉलमेंट को भी चार हिस्सों में या छः हिस्सों में डिवाइड किया जाता है, साल या डेढ़ साल पे।
और कस्टमर को बताया जाता है कि इतनी इंस्टॉलमेंट आप आप पहले दे देंगे, आप इतना काम आपका हो जाएगा, अगली देंगे इतना होगा, अगली देंगे, तो इस तरीके से मैक्सिमम डेढ़ साल के अंदर या साल के अंदर काफ़ी कंपनीज भी ये ऑफ़र करती हैं, तो इस तरीके से कंस्ट्रक्शन हो जाती है। लेकिन bahria town खुद इस तरह की कोई ऑफ़र नहीं करता, ये प्राइवेट कंपनी है जो ऑफ़र करती है।
इसमें सर ये भी इश्यूज आ जाते हैं कि कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ जाए, मटेरियल की कीमतें इस दौरान बढ़ जाए, बजट अनाउंस हो जाए, तो उसमें कोई फ़र्क पड़ेगा?
हाँ नहीं, उसमें नहीं, अगर आपने टोटल एग्रीमेंट लॉक कर लिया, जैसे आपने टोटल कंस्ट्रक्शन आपने कहा जी एक करोड़ रुपया बनती है, अब वो उसमें यही फ़ायदा होगा बनवाने वाले को कि उसमें जो मर्जी हो जाए, मतलब रेट बढ़ जाए कम हो जाए, उसको एक एग्रीमेंट उस वो साइन कर लेता है कि ये फ़लाँ फ़लाँ मटेरियल जो है इसमें लगेगा, तो हर चीज़ का वो पहले दोनों एग्रीमेंट होते हैं कि मटेरियल कौन सा लगेगा, इसमें एसेसरीज जो है वो कौन कौन सी यूज़ की जाएगी और सीमेंट कौन से ब्रांड को, हर चीज़ को वहाँ पे लिखा गया होता है।
हम्म। हम्म।
तो अगर प्राइस बढ़ जाती है, फ़र्क करें सरिया की बढ़ जाती है, किसी चीज़ की बढ़ती है, तो उसका जो असर है वो जो बनवा रहा है उसके ऊपर नहीं होगा, बल्कि वो कंपनी के ऊपर होता है।
ठीक है। आ, सर एक सवाल और है, आखिरी सवाल आसिम रफ़ी साहब का, ये जानना चाहते हैं क्योंकि आम तौर पे लोगों का ये कॉन्सेप्ट होता है कि इन्वेस्टमेंट करनी है तो कमर्शियल शॉप्स हैं, दुकानों के किराए आ रहे हैं, तो ये जानना चाहते हैं कि bahria Town में कमर्शियल एरिया के बारे में कुछ बताइए, यहाँ पे शॉप्स के ऊपर क्या रेंट मिलता है?
जी आ देखें जी, उसमें डिपेंड ऑन इन्वेस्टमेंट है कि ये कितने के पैसे लगा के करना चाहते हैं, लेकिन जो एवरेज निकाली गई है वो तकरीबन आठ से दस परसेंट सालाना है। जितनी भी वो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, आठ से दस परसेंट ईजी से उनको जो है वो रिटर्न आ जाता है, कोई भी इन्वेस्टमेंट करे। लेकिन उसमें कुछ पे ज़्यादा भी आता है, वो उसमें फिर बजट ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है। कुछ ऐसी लोकेशन है जैसे कि फूड फूड चेन कोई बैठी हुई है या कोई ब्रांड बैठा हुआ है, तो उसका रेंट आपको अच्छा आ जाता है, लेकिन उसके ऊपर आपकी इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी ज़्यादा होगी। अगर ये बता देते कि इतनी इन्वेस्टमेंट के अंदर क्या रिटर्न आना आता है, तो फिर मैं इनको ऑप्शन भी बता देता कि इतनी अगर इन्वेस्टमेंट लगाएं तो इतना रेंट आता है। लेकिन मैंने एवरेज जैसा कि बता दी है, आठ परसेंट से दस परसेंट तक उसका रेंट इनको मिल जाता है इन्वेस्टमेंट सालाना।
ठीक है, यानी मुख्तलिफ ऑप्शंस यहाँ पे मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हबीब इलाही साहब, आपने टाइम दिया अपना, और आप सबको तमाम जवाब मिल चुके होंगे उम्मीद है। इसके अलावा कोई सवाल ऐसा है जिसके बारे में आप डिटेल में बात करना चाहते हैं या आपको अभी तक आपके सवाल का वजाहत के साथ जवाब ना मिला हो तो आप हमारे कमेंट्स में उसको लिख कर बता सकते हैं। आपके सवालात को हम अपने प्रोग्राम फीडबैक में ज़रूर शामिल करेंगे। बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मज़ीद वीडियोज़ भी आप तक पहुँच सकें। अल्लाह हाफ़िज़।